सिर्फ एक चमच पानी में उबाल कर लिया। पूरी जिंदगी सुगर की बीमारी, कोलोस्टोल, पेट के रोग, मुटापा, जोडों का दर्ब और ये दिल से जुड़ी बीमारियां आपको कभी नहीं होती। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, आज की इस उडियो में मैं आपको एक ऐसे चमतकारी नुस्के को बना कर दिखाऊंगा। जिसका प्रियोग करके आप अपने पूरे सरीर को बिलकोल निलोगी बना सकते हैं। और अपने सरीर की हर त्रहें की बीमारी का इलाज कर सकते हैं। ऐसा है ये चमतकारी नुस्का। दोस्तों, क्या आपको डाइबिटिस की बीमारी हैं और आप अपने इस सुगर के लेवल को कंट्रोल करना चाहा दें। तब आपको इस नुस्के का सेवन करना चाहिए। और दोस्तों, यदि आप ऐसा करेंगे, तब आपको इसके चमतकारी नतीजे दिखाई देंगी। दोस्तों, आपका जो सुगर लेवल है, वो बड़ी तेजी से कंट्रोल होगा और आप इस बीमारी से हमेशा बज़े रहेंगे। दोस्तों, ये नुस्का, ये काड़ा सिरफ आपके सुगर को ही कंट्रोल करने का काम नहीं करेगा, बलकि आपको इस डाइपटीज की बीमारी के जो भी कॉम्पलिकेशन होते हैं, आपको उन सब से भी बचाने का काम करेगा। दोस्तों, क्या आपके सरीर में बैड कोलोस्टोल बहुत अदेक बड़ा हुआ है और आप अपनी सरीर के इस बैड कोलोस्टोल का इलाज करना चाहते हैं, तब भी दोस्तों आपको इस मुख़े को हर रोज लेना चाहिए। और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तब आप देखेंगे कि आपके सरी में जो bad cholesterol बड़ा हुआ था वो बिलकुल control में जाएगा और आपके सरी में अच्छे cholesterol की मातरा बर जाएगी यानि आपकी cholesterol की विमारी का इलाज हो जाएगा दोस्तों दोस्तों क्या आपको पेट के रोग हैं आपका पाचनतंतर कमजोड हैं आपको कबच की समस्य रहती हैं आपको पेट में गैस रहती हैं या भी आपको एसडिटी की समस्य हैं तब भी दोस्तों आपको इसी एक चमच को हर रोज पानी में उबाल कर पीना चाहिए और दोस्तों आपका पाचन तंतर मजबूत बन जाएगा आप जो खाएंगे वो आपके सरीर में लगेगा और जब जो आप खाएंगे वो आपके सरीर में लगेगा तो इससे आपकी बोडी फोलादी बनेगी आपके सरीर की कमजोरी का इलाज करेगा दोस्तों यदि आपको मूटापा है और आप अपने इस मूटापे को कम करना चाहते हैं, अपने पेट की चर्वी को कम करना चाहते हैं, अपने जंगो की चर्वी को कम करना चाहते हैं, तब भी दोस्तों ये नुस्खा आपके लिए वर्दान है, यदि आप इस एक चर्मच को हर रोज पानी में उबाल कर देंगी, तब आपको इससे पेट की चरवी मक्खन की तरहें पिंगर जाएगी, और आप बहुत जल, बिलकुल सलीम और फिट बन जाएगी, दोस्तो आज तक आपने जितनी भी दवाईयां ले थी, उनका जो भी परभाव नहीं हुआता, ये नुचका उस जोडों का दर्द नहीं होगा, क्योंकि ये उसका कैल्सियम का घजाना है, आपके सरीर की हालियों को मजबूत करने का काम करेगा, आपके सरीर की कैल्सियम की कमिक का इलाज करेगा, और जब आपके सरीर की हालिया मजबूत होंगी, तब आपको कोई भी जोडों के दर्द, क क्योंकि ये एक चमच आपके हाट की ब्लोकेश को खूलने का काम करेगा दोस्तो आपके हाट को मजबूत बनाने का काम करेगा दोस्तो अगर आप इसे एक चमच को हर रोज पानी में उगाल कर लेंगे तब आपके सरीर की इम्मून पावर रोगों से लड़ने के सक्ति भी बहुत अधिक बर जाएगी और दोस्तों यह तो आप जानते ही हैं कि यदि आपके सरीर की रोगों से लड़ने के सक्ति भाई होगी तब आप बहुत त्रहेंगी बीमारियों से बचाएंगे क्योंकि ये रोगों से लड़ने की सक्ति के कान ही हमारे सरे में बीमारी आती हैं जब ये कंजोर होती है बालों के लिए भी परतान है दोस्तो यदिया आप इस एक चमच को पानी वी उबाल कर इस काड़े को पीते हैं मेथी दाना में अंटोक्सण, एंटी रिंकल, मॉस्टराइज़ось, स्किन समूधिंग बुन फाई जाते हैं इसके आलावस में दोस्तो बहुत सारे विटामिने और एंटी ओकजनदी पाई जाते हैं जो आपके सिरी को ताकत पर और हुलादी बनाने का काम करते हैं आपके स्रीर को बहुत त्रहें के रोबों से बचाते ही आईए जानते हैं कि इस नुस्खे का प्रियोग आपने करना कैसे है दोस्तों आपने क्या करना है एक चमच मेथी दाना ने और उसको एक गिलास लेकर उसमें रात भर के लिए बिगो कर रख जैसे कि यह हम ने रख अब आपने सुखे बासी मुख क्या करना है इसको एक बतर में डालकर आग पर उबालना है और इसको आग पर उबालने के बाद इसको ठंडा करके आपने उसका सेवन करना है आपने सरब एक चमच मेथे दाना पानी में उबाल कर देंगे और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तब आपको इसके चमतकारी नपिज़े देंगे आपको बहुत तरहें की बीमारियों में इसे वाइदा होगा दाइटी, कॉलोस्टो, पेट के रो, मुटापक, जोनों कदर, हड़ियों की कमजोरी और दिल से जुड़ी विमारिया आपको कभी नहीं होगी आपका पूरा स्रीर बिलकुल वलादी बच्चाएगा इतना चमतकारी है नुस्का तो दोस्तों देर किसे बात की है आप भी आज ही सुनुस्के का सिवर करें और अपने स्रीर को बिलकुल निरोगी बनाते हैं तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर एक रूर कीजी इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजी और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजी तापि आपको हमारी सबी आने वाली वीडियो की नोटिकेशन आते रही धन्यवाद दोस्तों